Anil Ambani और आरकॉम के खिलाफ एरिक्सन की ओर से दायर अवमानना याचिका पर supreme court में सुनवाई के दौरान एरिक्सन के वकील ने कहा कि अनिल अंबानी के पास Rafale में निवेश के लिए पैसा है, लेकिन बकाया चुकाने के लिए नहीं। एरिक्सन के वकील ने कहा कि reliance communication के चेयरमैन अनिल अंबानी ने कोर्ट से ये जानकारी छिपाई कि कंपनी को परिसंपत्तियों की बिक्री से करीब 5000 करोड़ रुपए मिले हैं। एरिक्सन के वकील ने कहा कि अनिल अंबानी राजाओं की तरह रहते हैं और कोर्ट के आदेशों का मान नहीं रखना चाहते। अनिल अंबानी की ओर से पेश हुए वकील मुकुल रोहतगी ने कहा कि ना तो अवमानना हुई और न ही अदालत के आदेश को नकारने का प्रयास किया गया है। आरकॉम के लाखों शेयर होल्डर हैं, इस कंपनी की जिम्मेदारी किसी एक की नहीं है। किसी एक डायरेक्टर को आरकॉम के लिए जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। जो अंडरटेकिंग दी गई थी वो शर्तों पर आधारित थी। कोई नहीं चाहेगा कि उसकी कंपनी संकट में आए और दिवालिया हो जाए। इस स्थिति से निकलने की कोशिश जारी है। सुनवाई के बाद कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया। जस्टिस रोहिंगटन फली नरीमन और जस्टिस विनीत शरण की पीठ ने कहा कि वह इस केस से जुड़े सभी तथ्यों पर गौर करने के बाद जल्द फैसला सुनाया जाएगा। डिश कंपनी एरिक्सन ने 550 करोड़ रुपए के बकाया राशि कोर्ट के आदेश के बावजूद न देने पर अवमानना याचिका दायर की है। supreme court ने 23 अक्टूबर को आरकॉम को कहा था कि वह एरिक्सन कंपनी को 15 दिसंबर तक 550 करोड़ रुपए की बकाया राशि का भुगतान करे। कंपनी के वकील ने कहा कि अनिल अंबानी को पैसा तो देना ही चाहिए, इन्हें अवमानना की सजा भी मिलनी चाहिए। कोर्ट ने अनिल अंबानी को पेशी में छूट देने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद उन्हें कोर्ट में पेश होना पड़ा था। Bureau report, APN।